Naresh Meena के मैदान में उतरने से देवली उनियारा सीट पर मुकाबला बेहद दिलचस्प हो चुका है। हनुमान बेनीवाल के ऐलान के बाद शिव विधानसभा से निर्दलीय विधायक रविंद्र सिंह भाटी ने भी उपचुनाव में Naresh Meena को समर्थन देने का ऐलान कर दिया। संभावना है कि Naresh Meena का चुनाव प्रचार भी कर सकते हैं। रविंद्र भाटी के समर्थन के ऐलान से उपचुनाव में Congress के लिए टेंशन बढ़ चुकी है। Congress से बागी हुए Naresh Meena ने क्षेत्रीय सांसद हरीश मीणा पर आठ करोड़ रुपए में टिकट बेचने का आरोप लगाने के बाद अब Sachin Pilot पर भी बड़ा बयान दे दिया है। Congress से नाराजगी और बीजेपी से मिलने वाली चुनौती के बारे में बात करते हुए Naresh Meena ने कहा कि राजनीतिक पार्टियाँ युवाओं को राजनीति में हत्या करती हैं। अगर 2023 के विधानसभा चुनावों में पहले Congress मुख्यमंत्री बना देती तो राजस्थान में बीजेपी की सरकार नहीं बनती। उनके इस बयान के बाद उपचुनाव में सियासी पारा और हाई होने वाला है। Naresh Meena ने यह बात Sachin Pilot के लिए ही कही है। Naresh Meena ने खुलकर कहा कि अगर Sachin Pilot को मुख्यमंत्री बना दिया जाता तो 2023 के विधानसभा चुनाव में नतीजे इसके उलट होते और Congress पार्टी को बड़ी जीत मिलती। Naresh Meena को लेकर एक बड़ी बात यह भी सामने आ रही है कि उनके देवली उनियारा सीट पर मैदान में उतरने से Congress का समीकरण तो बिगड़ ही गया है। रविंद्र भाटी के समर्थन के ऐलान के बाद इस सीट पर मुकाबला और कांटे का हो गया है। पहले हनुमान बेनीवाल, फिर रविंद्र भाटी के समर्थन के बाद Naresh Meena, राजकुमार रोत, चंद्रशेखर आजाद के समर्थन की उम्मीद पाले बैठे हैं। इसके बाद वह एक कदम आगे बढ़कर सामाजिक समरसता का ताना बाना मजबूत करते हुए गुर्जर नेता विजय बैंसला से भी अपने लिए समर्थन मांग रहे हैं। राजस्थान पिछले कई सालों से Sachin Pilot फैक्टर Congress के लिए परेशानी का सबब बना हुआ है। पिछले पाँच साल से कई बार ऐसे मौके आए हैं जब Sachin Pilot की वजह से कोई ना कोई विवाद जरूर हुआ है। इन विवादों में पायलट की कोई भूमिका रही या नहीं रही, लेकिन वे चर्चा के केंद्र में जरूर आ गए। यही नहीं, उन्होंने लगातार जिस तरीके की चुप्पी साधे रखी, राजनीतिक रूप से माइलेज भी हासिल किया, बगैर किसी पद के भी आज पूरे प्रदेश के सबसे बड़े नेता हैं। भले ही प्रदेश Congress अध्यक्ष के रूप में गोविंद सिंह डोटासरा विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष के रूप में टीकाराम जूली का नाम हो, लेकिन आज भी Congress के बड़े नेता के रूप में जब अशोक गहलोत का नाम सबसे पहले लिया जाता है तो दूसरे नंबर पर स्वाभाविक रूप से Sachin Pilot ही याद आते हैं। ताजा विवाद राजस्थान में होने वाली सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव है, जिसमें Congress बगैर किसी भी दल या व्यक्ति से गठबंधन किए हुए सभी सीटों पर चुनाव लड़ रही है। इनमें एक सीट पर Congress के सामने उनकी ही पार्टी के Naresh Meena मुसीबत का कारण बन गए हैं। हालात यह है कि Naresh Meena को समर्थन देने के लिए न सिर्फ हनुमान बेनीवाल बल्कि उनके जैसे राज्य के दूसरे नेता राजकुमार रोत, चंद्रशेखर आजाद, रविंद्र सिंह भाटी भी कर रहे हैं। Naresh Meena की ताकत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा रहा है कि उन्हें Sachin Pilot का गुट का नेता माना जा रहा है, जो लगातार इस सीट पर टिकट से मांग कर रहे थे, लेकिन उन्हें टिकट नहीं दी गई। कस्तूरचंद मीणा को टिकट मिला। Congress से टिकट नहीं मिलने पर मीणा काफी दुखी हुए थे। कुछ लोगों का मानना है कि देवली उनियारा में उन्हें हनुमान बेनीवाल का जो समर्थन मिला है उसके बाद से वे आश्वस्त हैं कि परिणाम बदल जाएगा।
इस बीच बार बार Sachin Pilot के साथ उनका नाम जोड़ने से जुड़ी खबरों में भी हवा बन रही है। इस पूरी लड़ाई में हरीश मीणा की भूमिका भी काफ़ी संदिग्ध मानी जा रही है। Naresh Meena ने तो सीधे तौर पर उन पर आरोप लगाकर राजनीतिक सरगर्मियाँ पैदा कर दी हैं, लेकिन Sachin Pilot का नाम जुड़ने के अलावा चार बड़े नेताओं का नाम उनके समर्थन में आने से राजनीतिक कयासबाजी तेज हो गई है। राजनीतिक गलियारों में इस बात की चर्चा होना स्वाभाविक है कि कहीं यह सब Sachin Pilot के इशारे पर तो नहीं हो रहा, क्योंकि जब यहाँ से टिकट उन्हें नहीं मिला तो उन्होंने यह कह दिया था कि चुनाव नहीं लड़ूँगा। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि न सिर्फ़ Naresh Meena का मन बदला, बल्कि राजनीति के चार धुरंधर नेता पक्ष में आ खड़े हुए। अगर इसे Sachin Pilot से जोड़कर देखा जा रहा है तो निश्चित रूप से यह कहा जा सकता है कि Sachin Pilot का राजनीतिक कैनवास बढ़ रहा है।